हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का wifistudy studios में स्वागत करता हूं, which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं corona virus से रिलेटेड टॉप 75 MCQs, जो कि सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। वैसे तो मैं corona virus पे दो वीडियो पहले भी अपलोड कर चुका हूँ, एक में मैंने 20 क्वेश्चन कराए थे, एक में 30, बट अभी तक 75 क्वेश्चन नहीं कराए, तो इसमें सारे क्वेश्चन आ जाएंगे जो भी एग्जाम के लिए बन सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना, ग्रुप में शेयर कर देना, ठीक है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी वीडियो। और दोस्तों अगर आप अनअकैडमी पर कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं, लाइक ssc, बैंक, रेलवे या फिर यूपीएससी के लिए ज्वाइन करते हैं, डिफेंस के लिए या फिर किसी भी एग्जाम के लिए ज्वाइन करते हैं, तो आपको रेफरल कोड, जिसको मैं डिस्काउंट कोड बोलता हूँ, आप अप्लाई कर सकते हैं स्टडी टेन। इसमें आपको गैप नहीं लगाना है, S T U D Y one zero without any space लिखना है, ठीक है गाइस। और यहाँ पे ज्वाइनिंग प्रोसेस कुछ इस प्रकार है, जैसे कि आपने अपना सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लिया, उसमें अपना मोबाइल नंबर डाला, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि कोई भी गोल सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने ssc सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक किया, जितने मंथ का भी कोर्स लेना है वो सेलेक्ट किया, फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे एंटर रेफरल कोड में आपको स्टडी टेन कोड डालना है, अप्लाई करना है, तो आपकी फ़ीस कम हो जाएगी। जब फीस कम हो जाए उसके बाद आपको पेमेंट कर देना है। ओके गाइस, ये सिंपल सा प्रोसेस है। और गाइस हाँ, आप मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिए क्योंकि वहाँ पे मैं आपको बहुत सारी क्विज़ कंडक्ट करा रहा हूँ और कई बार क्लास जो मैं मेरी होती है अनअकैडमी पर फ्री क्लास होती है या कोई पेड कोर्स होता है, उसका भी अपडेट आपको मिल जाता है। तो अनअकैडमी पर आप Saurabh Malik सर्च करके फॉलो कर लीजिएगा। मैं पूरी देखिए स्पेलिंग दोस्तों गलत मत करिएगा, S A U R A B H, ठीक है, ए मत, यहाँ पे ओ मत करना, ए आएगा। और मलिक, ये आप सर्च करके मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। बहुत सारी वीडियोस हैं जो फ्री में आप देख सकते हैं। मेरा लिंक भी है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाके भी आप फॉलो कर सकते हैं। चलिए तो शुरू कर लेते हैं दोस्तों। आपको कोशिश करनी है कि हर एक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बता दें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों, corona virus किस प्रकार का virus है? जल्दी से बता दीजिए, corona virus किस प्रकार का virus है? तो यहाँ पे आंसर सबका आना चाहिए कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल दोस्तों, ये सॉरी यार, ये पहला ही क्वेश्चन गलत हो गया। आर एन ए virus होगा, आर एन ए, ठीक है, sorry guys, R N A virus होगा, ठीक है ना, ये आर ए नहीं हो रहेगा, ये टाइपिंग मिस्टेक है, तो प्लीज़ इसको करेक्ट कर लीजिएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, एक नैदानिक परीक्षण का नाम बताइए जिसमें रक्त को कोविड से ठीक हुए रोगियों से corona virus रोगी में भेजा जाता है जो गंभीर स्थिति में है, उसको क्या बोलते हैं?
आप एक वर्ड बहुत ज़्यादा सुनते होंगे अभी भी, ठीक है, प्लाज्मा थेरेपी। ये वही प्लाज्मा थेरेपी होती है दोस्तों जिसको corona virus हो जाता है और वो ठीक हो जाता है, फिर उसका ब्लड आ, मतलब दूसरे व्यक्ति में जो corona virus से आ, संक्रमित है या फिर जिसको जो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में है उसको जब ब्लड वो दिया जाता है उसको प्लाज्मा थेरेपी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित में से आ, कौन सी बीमारी corona virus से संबंधित है? इनमें से आपको बताना है कौन सी बीमारी ऐसी है जो corona virus से संबंधित है। चलिए बिल्कुल सही आप कर रहे हैं दोस्तों, वेरी गुड, क्या बात है। यहाँ पर ऑप्शन ए और बी बिल्कुल सही है दोस्तों। देखिए सार्स तो आपने सुना ही होगा, एम ई आर एस जो होता है ये भी दोस्तों corona virus से ही संबंधित है। तो यहाँ पे ए और बी दोनों रहेंगे, तो ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन कराऊंगा कि आपने शायद नहीं देखे होंगे पहले या फिर कहीं पे नहीं पढ़े होंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि यह एक कानून है जो 1897 में पूर्व ब्रिटिश भारत में बॉम्बे राज्य में बुबोनिक प्लेग से निपटने के लिए पहली बार लागू किया गया था। यह हाल ही में भारत में corona virus के प्रसार को, प्रसार को रोकने के लिए लागू किया गया है। तो कौन सा दोस्तों ये आपको बताना है, कौन सा एक्ट है ये? बिल्कुल सही है। देखिए 1897 जो है एपिडेमिक एक्ट जो है ये आपका सही आंसर रहेगा, यानी कि option C is the right answer. बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, corona virus का पहला केस भारत में किस राज्य में आया था? तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया मैंने। corona virus का सबसे पहला केस जो था वो भारत में दोस्तों किस राज्य में आया था? वो केरल में आया था, यानी कि ऑप्शन आपका ई राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, आ, कौन सा राज्य covid 19 के लिए रैपिड एंटीबॉडी टेस्टिंग करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? चलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट का आंसर आ गया है। दोस्तों आंसर करते रहिए, कमेंट में आंसर नहीं करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा, आपको भी नहीं आएगा और फिर मैं बाद में देखूंगा कि कितने कम स्टूडेंट आंसर कर रहे हैं। तो राजस्थान दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा इसमें तो आंसर ही दिया हुआ था आपको, कोई बात नहीं। अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करने के लिए दोस्तों स्टडी टेन कोड आपको ये याद होना चाहिए, ठीक है। कोई भी आपका फ्रेंड ज्वाइन करता है उसको भी बता सकते हैं आप। ये सभी एग्जाम के लिए है, मतलब आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं ना, या फिर आपका कोई दोस्त करना चाहता है या भाई बहन करना चाहता है तो उसको भी आप बता सकते हैं डायरेक्टली, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है दोस्तों, covid 19 को शामिल करने के लिए 30 मई तक लॉकडाउन का विस्तार करने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? तो सबसे पहला राज्य जिसने 30 मई तक लॉकडाउन का विस्तार किया था दोस्तों वह आपका कौन सा हो जाएगा? उड़ीसा हो जाएगा। तो इसका सही answer option D, very good. अगला क्वेश्चन है, corona virus को रोकने के लिए भारत में पूर्व कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन सा है?
बिल्कुल सही आपने कर दिया है दोस्तों आंसर। यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंजाब। ठीक है, हाँ, Punjab is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत का पहला कोरोना संक्रमण मुक्त राज्य बना, बन गया? तो ऐसा भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो गोवा दोस्तों ऐसा पहला राज्य था जो कोरोना मुक्त राज्य, कोरोना फ्री राज्य इंडिया का बन गया था। ठीक है, बाकी केसेस तो वहाँ पर भी हैं मेरे हिसाब से तो, क्योंकि कई बार न्यूज़ में देखते हैं। कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना जिसने महामारी घोषित किया था दोस्तों भारत में? पहला राज्य बताइए कौन सा बना? बिल्कुल सही है दोस्तों, यहाँ पे जो सही आंसर है वो हरियाणा हो जाएगा। Correct answer is option D, Haryana आपका सही आंसर बन जाएगा। भारत सरकार द्वारा किस दिन पहली बार एक दिन के लिए संपूर्ण देश में जनता कर्फ्यू लगाया या लगाई गई थी, लगाया गया था, वही बात है। तो सबसे पहला देखिए, अब ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे ना, अब मतलब उस टाइम तो सबको याद था, बट अब तक याद है ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, अब तक जिसको याद है। बिल्कुल 22 मार्च, 23 मार्च भी लगा रहे होंगे कुछ, 24 मार्च भी लगा रहे होंगे, बट 22 मार्च दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। चले अगला क्वेश्चन है, in which year did the SARS, यानी कि सार्स कोरोना वायरस चीन में किस वर्ष फैला था, ये आपको बताना है। देखिए सार्स जो है ये कोरोना वायरस फैमिली, मतलब जो है ये सार्स का ही पार्ट है, और ये पहला, मतलब ये कोरोना वायरस कोई नया वायरस नहीं है, ये सार्स का, सार्स फैमिली का ही हिस्सा है, और ये 2002 में भी हो चुका था। इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों ऑप्शन सी रहेगा, यानी कि करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जो है आपका कोरोना वायरस सऊदी अरब में किस वर्ष में फैला था? ये भी दोस्तों आ, यही कोरोना वायरस ही का ही एक पार्ट मान लीजिए आप, और ये आपका सऊदी अरब में फैला था दोस्तों 2012 में। बिल्कुल सही आपने किया है, 2012 में, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, फर्स्ट मोबाइल एप्लीकेशन का नाम बताइए जिसे भारत सरकार द्वारा कोरोना वायरस संक्रमण के जोखिम को ट्रैक करने के लिए लॉन्च किया गया। ध्यान से सुनिएगा, पहली एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ, दूसरी एप्लीकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ। और ज़्यादातर स्टूडेंट को मुझे पता है कि क्या आंसर पता है, मेरे को पहले से पता है कि आप क्या आंसर लगा दें, लगाएंगे इसका। देखिए कोरोना कवच दोस्तों पहली एप्लीकेशन थी, उसके बाद आरोग्य सेतु आई थी, तो इस चीज़ में कंफ्यूज मत होइए आप, है ना। चलिए फिर नेक्स्ट आ जाते हैं, आरबीआई द्वारा covid 19 संकट के दौरान वित्तीय प्रणाली में स्थिरता बनाए रखने के लिए बैंकिंग प्रणाली में कितनी राशि का आवंटन किया गया है? तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों क्या रहने वाला है।
अरे वाह, क्या बात है, three point seven four lakh crore. Option आपका सी हो जाएगा राइट आंसर गाइस, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, किस देश में virtual group of twenty G twenty शिखर सम्मेलन मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी की मेजबानी की? तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे सही आंसर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा? साउथ कोरिया नहीं दोस्तों, साउथ कोरिया नहीं होगा, कतर नहीं होगा, सऊदी अरेबिया इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, South Saudi Arabia is the right answer. तो यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गांधीनगर ने covid 19 लॉकडाउन के दौरान रचनात्मक परियोजनाओं में छात्रों को शामिल करने के लिए लॉन्च किया है। जल्दी से आंसर बताइए। अरे वाह, क्या बात है, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा प्रोजेक्ट आइसैक, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, एक सेकेंड दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, नेपाल और अफगानिस्तान ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में मिलियन डॉलर का योगदान दिया है। तो राइट आंसर बताइए दोस्तों, कितने मिलियन का नेपाल और अफगानिस्तान ने? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वन मिलियन डॉलर का। ओके, अब देखिए यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट गलत करेंगे, मैं आपको यहाँ पे ना अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता हूँ। मालदीव ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में खालिस्तान मिलियन डॉलर का योगदान दिया है। अब मालदीव का बताइए कितना दिया है। आ, मालदीव ने पाँच नहीं, मालदीव ने दोस्तों दो लाख डॉलर का ओनली जो है सहायता दान दिया है। चलिए अभी नेक्स्ट पे आ जाते हैं। पाकिस्तान ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में खालिस्तान मिलियन डॉलर का योगदान दिया। चलिए ये वाला बताइए, अब देखते हैं किसमें कितना है दम। पाकिस्तान ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में, मेरे प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में दो लाख दिया है। मुझे पता है कितने स्टूडेंट ने दो लगाया होगा, बट दो नहीं है दोस्तों, ये तीन मिलियन का दिया है। ठीक है, थ्री मिलियन डॉलर, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, भूटान ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में खालिस्तान मिलियन डॉलर का योगदान दिया है। तो ये वाला बताइए आप, भूटान। हाँ, अब की बार भूटान की बात की जा रही है, तो भूटान ने कितना दिया है मेरे प्यारे दोस्तों? एक लाख डॉलर का। भूटान ने एक लाख डॉलर का। वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। बैंक जिसने अपने ग्राहकों को लॉकडाउन के दौरान घरों से बैंकिंग आवश्यकताओं को पूरा करने में मदद करने के लिए व्हाट्सएप बैंकिंग सेवाओं को शुरू करने की घोषणा की है, तो ये वाला बैंक बता दीजिए कौन सा है भाई।
बिल्कुल सही है यहाँ पे, नहीं येस बैंक नहीं होगा, एच डी एफ सी भी नहीं होगा, ठीक है। मतलब बहुत सारी फैसिलिटीज शुरू की है भाई सभी बैंक ने, ऐसी बात नहीं है, बट जो क्वेश्चन मेरा है वो आई सी आई सी बैंक इसको, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। व्हाट्सअप बैंकिंग जिसने सबसे पहले स्टार्ट की है वो आई सी आई सी आई बैंक हो जाएगा, ठीक है। Right answer option C. Next है, किस राज्य ने ई पास जारी करने के लिए एक मोबाइल ऐप प्रज्ञाम लॉन्च किया है? तो ये वाला बताइए किस राज्य ने लॉन्च किया है। चलिए काफ़ी सही है दोस्तों, झारखंड जितने भी स्टूडेंट लगा रहे हैं Jharkhand is the right answer. तो दोस्तों ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने covid 19 प्रोटेक्शन इंश्योरेंस कवर शुरू, सॉरी प्रोटेक्शन इंश्योरेंस कवर शुरू करने के लिए ICICI Lombard general insurance company limited के साथ भागीदारी की है? बहुत सही है दोस्तों ये वाला क्वेश्चन। और यहाँ पे भारत पे, अरे वाह, Bharat Pay is the right answer, तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, डोम, डोमिनोज पिज़्ज़ा ने किस कंपनी के साथ मिलकर डोमिनोज एसेंशियल सेवा लॉन्च की है? तो आंसर बता दीजिए, बिल्कुल सही जा रहा है। बिल्कुल दोस्तों देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आईटीसी फूड्स के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, आईटीसी फूड्स। चलिए नेक्स्ट है, किस राज्य ने नोवेल corona virus को फैलने से रोकने के लिए फाइव टी, यानी कि फाइव टी का मतलब है testing, tracking, treatment, team work and tracking, ठीक है, सॉरी ट्रेसिंग था वो, testing, tracing, treatment, team work and tracking plan to stop the spread of novel corona virus. तो क्या ये दोस्तों आपको बताना है किस राज्य या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश ने ये शुरू किया है। तो फाइव टी प्लान जो है वो दोस्तों दिल्ली का है, नई दिल्ली का, ठीक है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी आपका हो जाएगा। चलिए सही है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है, उस पेमेंट बैंक का नाम बताइए जिसने covid 19 बीमा पॉलिसी लॉन्च करने के लिए भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ हाथ मिलाया है। तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? एयरटेल पेमेंट बैंक। अरे वाह क्या बात है, एयरटेल पेमेंट बैंक दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, उस राज्य का नाम बताइए जिसने लॉकडाउन अवधि के दौरान बच्चों को रखने में प्रोत्साहित करने के लिए यूट्यूब चैनल शुरू करने का निर्णय लिया है। तो दोस्तों ये राज्य कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल सही आपने आंसर किया है दोस्तों, यहाँ पे कर्नाटक इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, उस राज्य सरकार का नाम बताइए जिसने covid 19 से लड़ने के लिए ऑपरेशन शील्ड शुरू की है। Name the state government which has launched operation shield to combat COVID 19।
महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तो गाइज यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली, बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा। केंद्र सरकार ने corona virus के कारण लॉकडाउन के मद्देनजर रहते पैकेज के रूप में गरीब महिलाओं के 4 करोड़ जनधन खाते में खालिस्तान की पहली किस्त जमा की है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। आ, बिल्कुल सही है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा 500 रुपीज़, 500 यानी कि ऑप्शन हो जाएगा A right answer. Well done. अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर ने किस संगठन के सहयोग से ब्रेक द चेन या फिर वायरस की कांडी तोड़ो नामक एक संचार अभियान शुरू किया है। वायरस की कड़ी तोड़ो होगा यहाँ पे, ठीक है ना, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। बिल्कुल सही दोस्तों, वायरस की कड़ी तोड़ो, एन नहीं होगा, है ना। आंसर बताइए, ब्रेक द चेन और वायरस की कड़ी तोड़ो, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यूनिसेफ, यानी कि option B is the right answer. देखिए क्वेश्चन आपको पता चल रहा होगा दोस्तों किस लेवल के क्वेश्चन है, मतलब इजी नहीं बोलेंगे हम और वो क्वेश्चन भी नहीं बोलेंगे जो सबको आते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस वो हैं जो सबको नहीं आते हैं, शायद मेरे हिसाब से तो सबको नहीं पता होगा इन क्वेश्चंस के आंसर। तो अगर सबको नहीं पता और वैसे क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर देना वीडियो देखने के बाद में, एंड में कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 32 क्या कह रहा है कि covid 19 से संबंधित चुनौतियों से निपटने के लिए अपने प्रयासों को मॉनिटर और रिकॉर्ड करने के लिए मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? दोस्तों ये पोर्टल कौन सा है? बिल्कुल सही है, युक्ति पोर्टल है, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। Well done. अगला क्वेश्चन आता है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक का नाम बताइए। तो name the director general of the World Health Organization. तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ, बिल्कुल सही है दोस्तों, यहाँ पे टेड्रोस अदनाम बिल्कुल सही है, जो राइट आंसर डी लगा रहे हैं, राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एशिया विकास बैंक के अध्यक्ष मात्सुगु आसाकावा को ने covid 19 महामारी के खिलाफ अपनी लड़ाई में भारत की मदद के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को खालिस्तान बिलियन अमेरिकी डॉलर का देने का बात कही है। जल्दी से दोस्तों आंसर बताइए, what is the right answer? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी 2.2 बिलियन डॉलर की, तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड के पूर्व आइस हॉकी खिलाड़ी का नाम बताइए जिसका हाल ही में corona virus के कारण निधन हो गया।
दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा रोजर चपोट, यानी कि option B is the right answer. तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, गूगल ने लॉकडाउन के दौरान स्थानीय स्तर पर जरूरी सामान बेचने के लिए खुले किराने स्टोर की जानकारी मुहैया कराने के लिए गूगल पे ऐप पर खालिस्तान लॉन्च किया है। वेरी गुड गाइज, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा near by spot, option A इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में लॉकडाउन के दौरान फलों और सब्जियों की होम डिलीवरी प्रदान करने के लिए एक वेबसाइट सीजी जाट शुरू की है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? Chhattisgarh is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, उस निजी क्षेत्र गैर जीवन बीमा कंपनी का नाम बताइए जिसने एक वर्ष की दीर्घ अवधि के लिए covid 19 protection cover launch किया है। बिल्कुल दोस्तों, इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, यानी कि ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने covid 19 को कवर करने वाली बीमा योजना लाने के लिए भारतीय एक्सा बीमा कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, यानी कि option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, उस एयरलाइंस कंपनी का नाम बताइए जिसने covid 19 के बीच अनिवार्य रूप से ले जाने के लिए भारत की पहली कार्गो ऑन सीट फ्लाई शुरू की है। तो आंसर बता दीजिए। बिल्कुल दोस्तों स्पाइस जेट इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। तो जो भी स्पाइस जेट लगा रहे हैं बिल्कुल सही लगा रहे हो आप आंसर, वेल डन। अगला क्वेश्चन है, पीपल बैंक ऑफ चाइना ने हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस लिमिटेड में अपनी हिस्सेदारी 0.8% से बढ़ाकर कितनी कर दी है? एचडीएफसी में दोस्तों कितनी हो गई है? 0.1 से बढ़ा के 1.01% हो गई है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, छत्तीसगढ़ पुलिस में क्वारंटाइन किए गए व्यक्तियों को ट्रैक करने के लिए खालिस्तान ऐप विकसित की है। बिल्कुल सही है, रक्षा सर्व ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, यानी कि E is the right answer. अगला क्वेश्चन है, उस राज्य सरकार का नाम बताइए जिसने covid 19 से लड़ने के लिए ऑपरेशन शील्ड शुरू की है।
तो ये तो शायद अभी किया ही था हमने, ऑपरेशन शील्ड दिल्ली में स्टार्ट हुई है दोस्तों, रिपीट हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट है, उस ऑपरेशन का नाम बताइए जिसके तहत भारतीय जिसके तहत भारतीय वायुसेना ने covid 19 के खिलाफ लड़ाई में सहायता के रूप में ट्रांसपोर्ट विमान सी वन थर्टी जी के माध्यम से मालदीव को 6.2 टन आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति की सुविधा प्रदान की है। तो राइट आंसर क्या बन जाएगा? बिल्कुल सही है, ऑपरेशन दोस्तों हो जाएगा संजीवनी, ऑपरेशन संजीवनी इसका राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा कर्मचारियों को परिवहन सेवा प्रदान करने के लिए किस कंपनी के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जो covid 19 रोगियों के उपचार में शामिल है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऊबर हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है ना, Uber is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने महामारी के विरुद्ध लड़ाई की अग्रिम पंक्ति में प्रत्येक पुलिस कर्मियों और स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए खालिस्तान लाख रुपए विशेष स्वास्थ्य बीमा कवर देने की घोषणा की है। बिल्कुल दोस्तों, 50 लाख तक का बीमा कवर देने की घोषणा की है। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपालों और संसद सदस्यों ने स्वच्छता से सहमति दी है कि covid 19 संकट से निपटने के लिए एक वर्ष के लिए कितने वेतन कटौती की सहमति दी है। तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी परसेंट, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस भारतीय अमेरिकी फर्म का नाम बताइए जिसने 3.4 मिलियन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन टेबलेट को दान करने की आ, का संकल्प लिया है। आ, बिल्कुल सही है, एमिनल फेरामेक्टिनल्स दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. Next है दोस्तों, व्हाट्सएप कोरोना वायरस इंफॉर्मेशन हब को विशेषक स्तर पर लॉन्च किया गया है। इस सूचना हब को व्हाट्सएप ने किसकी साझेदारी में लॉन्च किया है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ की, है ना। चलिए बिल्कुल सही है, ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस बैंक ने covid 19 को कवर करने वाली बीमा योजना लाने के लिए भारतीय एक्सा कंपनी के साथ साझेदारी की है? दोस्तों शायद अभी तो हमने क्वेश्चन किया ही था, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? DBS bank. चलिए, किस राज्य सरकार ने covid 19 के प्रसार से निपटने के लिए हाथ मिलाने के बजाय नमस्ते अभियान शुरू किया है?
तो दोस्तों यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा Karnataka. Karnataka is the right answer, ठीक है ना। चलिए, उस निजी क्षेत्र के गैर जीवन बीमा कंपनी का नाम बताइए जिसने एक वर्ष के लिए, अच्छा ये तो हो चुका है यार, कई क्वेश्चन रिपीट हो गए दोस्तों, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, बट कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन मत लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या हो गया, corona virus की त्रासदी से प्रभावित कर्जदारों के लिए आपातकालीन ऋण सुविधा खोलने वाला पहला बैंक कौन सा बैंक बन गया? तो पीएनबी भी है, एसबीआई भी है, आईसीआईसी बैंक भी है, एचडीएफसी भी है, इनमें से कोई नहीं है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो एसबीआई रहेगा। क्या रहेगा? एसबीआई रहेगा, एसबीआई बैंक। चलिए नेक्स्ट है, किस बैंक ने भारत में covid 19 महामारी से लड़ने के लिए वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए अपने वार्षिक लाभ का 0.25% प्रदान करने की घोषणा की है? तो ये बैंक कौन सा है दोस्तों? एसबीआई बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, केंद्र ने स्वास्थ्य पेशेवरों के लिए खालिस्तान लाख बीमा कवर की घोषणा की है। तो देखिए ये 50 लाख हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, भारत ने सार्क कोरोना इमरजेंसी फंड में खालिस्तान मिलियन डॉलर का योगदान दिया है। भारत ने कितना दिया है? आपको पाकिस्तान का पता चल चुका है, मालदीव, भूटान, नेपाल सबका पता चल चुका है। अब भारत बताइए दोस्तों कितना रहेगा? बिल्कुल भारत ने दोस्तों 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया है, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति और टोक्यो ओलंपिक आयोजकों ने टोक्यो खेलों को किस वर्ष के लिए स्थानांतरित करने के लिए सहमति व्यक्त की? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, 2025, 24, 22, 23 कौन सा रहेगा? तो भाई 2021 हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, corona virus महामारी का मुकाबला करने के लिए 1962 के बाद पहली बार किस देश ने आईएमएफ के वित्तीय सहायता मांगी है? देखिए उन्नीस सौ बासठ के बाद पहली बार वित्तीय सहायता मांगने वाला कौन सा देश है? तो ये वाला तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे जापान है, सऊदी अरब है, इंडिया है, इटली है या ईरान है। तो गाइज ईरान ऐसा देश है जिसने उन्नीस सौ बासठ के बाद पहली बार आ, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से सहायता मांगी है। Corona virus महामारी के कारण किस देश ने वर्चुअल जी ट्वेंटी समिट बुलाने का फैसला किया है? बिल्कुल सही किया आपने, Saudi Arab is the right answer. अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन और क्लोरोक्वीन किस प्रकार की दवाएं हैं?
दोस्तों ये जो दवाई है ना, ये दोनों दवाई एंटी मलेरिया की है, यानी कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा ऐप पंजाब सरकार द्वारा जागरूकता कोरोना फैलने के लिए विकसित किया गया था? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मो जीवन, ठीक है ना, मो जीवन इज द राइट आंसर, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, जनता कर्फ्यू शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा गुरुवार खालिस्तान को रात आठ बजे भारत की जनता को किसे किए गए संबोधन में किया गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 19 मार्च 2020, option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा किस दिन 21 दिन के लिए संपूर्ण देश में लॉकडाउन किया गया था? तो वो एक दिन का लॉकडाउन हुआ था, दो दिन की छुट्टी हुई थी, फिर आपका 25 से लग गया था ये, तो राइट आंसर आपका 25 मार्च हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में लॉकडाउन का दूसरा चरण कब से कब तक के लिए किया गया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 15 अप्रैल टू 3 मई, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। Well done. अगला क्वेश्चन है, covid 19 बीमारी के वायरस का क्या नाम है? दोस्तों covid 19 बीमारी के वायरस का नाम क्या है, जल्दी बताइए। अरे वाह क्या बात है भाई, सार्स कोव टू, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश covid 19 के लिए पुल टेस्टिंग करने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया? पुल टेस्टिंग मतलब कि जो ये पूरे ग्रुप को एक बार टेस्ट किया जाता है और अगर वो पॉजिटिव आ जाए फिर ग्रुप में से अलग-अलग करके सबको टेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि option E is the right answer. कौन सा राज्य covid 19 के लिए पूल टेस्टिंग करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? तो पहले राज्य की अगर बात करें तो वो उत्तर प्रदेश है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस को रोकने के लिए भारत में पूर्ण लॉकडाउन लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर राजस्थान हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, करेक्ट आंसर is option C Rajasthan इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्पेन फ्लू महामारी से दुनिया की एक तिहाई आबादी प्रभावित हुई थी और करीब पाँच से दस करोड़ लोगों की मौत हुई हो गई थी। यह महामारी कब फैली थी?
तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 1918 में। क्या बात है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने उस बीमारी के लिए एक आधिकारिक नाम covid 19 की घोषणा की जो 2019 के corona virus से के प्रकोप का कारण बन रही है। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 11 फरवरी 2020 में ही इसकी घोषणा हो चुकी थी। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने उस बीमारी के एक महामारी घोषित किया जो नोवेल corona virus 2019 के प्रकोप का कारण बन रही है। तो 11 मार्च 2020, ये तो दोनों बात एक ही हो गई ना, ऑप्शन हो जाएगा डी। नोवेल corona virus के पहले मामले की पहचान कहाँ हुई थी? दोस्तों ये हुबई प्रांत में हुई थी, ठीक है, वुहान शहर है, हुबई प्रांत पड़ता है, हुबई प्रांत का वुहान शहर, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि यार यहाँ पे तो वुहान दिया ही नहीं गया, आप कैसे करना है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है गाइस, तो I hope कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा, तो प्लीज़ आप इसको जितना हो सके लाइक करिए, और आगे मैं कुछ क्विज़ इसमें ऐड कर रहा हूँ दोस्तों, वो क्विज़ भी आप लगाइए, ठीक है। ये तो आपका corona virus से रिलेटेड हो गया, बाकी की जो वीडियोज़ है मैंने अपलोड किए हैं वो भी देख सकते हैं, और इसी वीडियो में जो आगे क्विज़ है उसको भी देखिएगा कितने क्वेश्चन आप सही कर पाते हैं। Thank you so much, take care everyone, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय। डी हो जाएगा, गॉट it. चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, राज्यसभा किसी भी धन से संबंधित कानून को अस्वीकार नहीं कर सकती है, लेकिन इसके लिए विलंब कर सकती है, कितने दिनों तक देरी हो सकती है ये आपको बताना है, यानी कि कितने दिनों तक उसको अपने पास होल्ड कर सकती है बिल को। तो जल्दी से बताइए। देखिए राज्यसभा जो है वो केवल 14 डेज के लिए होल्ड कर सकते हैं और उसके बाद में वो बिल पास माना जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश को पहले न्यू ग्रेनाडा के नाम से जाना जाता था? तो जल्दी से बताइए गाइज। देखिए एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए जितने भी आपके पास ग्रुप हैं, तभी मज़ा आएगा भाई, है ना, और लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका क्या, कोलंबिया, बिल्कुल सही है भाई, वेरी गुड, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, वेल डन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से बताइए, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? अच्छा यहाँ पे आ रहे हैं अलग अलग आंसर आ रहे हैं दोस्तों, 6 अगस्त को, ठीक है। यूएसए ने हिरोशिमा शहर पर 6 अगस्त को बम गिराया था 1945 में, तो ये आपको याद रखना है।
और देखिए किसी को भी अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है ना तो आपको ये कोड जरूर याद रखना है, विदाउट एनी स्पेस लगाना है, study ten S T U D Y one zero without any space. ठीक है, चाहे आपका ssc हो, बैंक हो, रेलवे हो, कोई भी एग्जाम हो, तो आप उसके लिए इसको लगाइए और ज्वाइन कर लीजिए। भारत सरकार ने कब प्रोजेक्ट स्नो लेपार्ड लॉन्च किया था? जल्दी बताइए। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 2003 नहीं होगा भाई, 2009 होगा। ठीक है, 2002 नहीं होगा, 3 भी नहीं होगा, 12 भी नहीं होगा, तो 2009 इज द राइट आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इजुतचन पुरस्कारम किस राज्य का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है? जल्दी बताइए। वेरी गुड दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Kerala. Option A is the right answer. Very good. Next हमारा क्वेश्चन क्या कहता है देख लेते हैं। यह सिक्किम के लिम्बो समुदाय का एक पारंपरिक साधन है। <clears throat> सॉरी, जल्दी बताइए गाइज, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल सयाबरंग। ये एक जैसे दोस्तों आपने ढोल देखा है जो शादी ब्याह में बजता है, वैसा ही होता है, बट ये साइज में काफ़ी बड़ा होता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए, सबसे पहले कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व स्थापित किया गया था? चारों में से कौन सा रहेगा सही आंसर? विच बायोस्फीयर रिजर्व की बात कर रहा हूं मैं, ध्यान से सुन लीजिएगा। The first to be stabilised. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों? काफ़ी सही जा रहा है, नीलगिरी, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आंसर करते रहिए और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करते रहिए बीच बीच में, और लाइक भी करते रहिए। नेक्स्ट है, भारतीय चुनावों में उपयोग की जाने वाली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन अधिकतम खालिस्तान वोट रिकॉर्ड कर सकती है। आपसे ये पूछा गया है कि जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होती है दोस्तों, वो मैक्सिमम कितनी वोट काउंट कर सकती है? तो दोस्तों ये वाली मशीन केवल 2000 वोट ही काउंट कर सकती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, तो याद रखिएगा ये। अगला क्वेश्चन है आपका, आईएएफ की सबसे बड़ी कमान कौन सी है? आईएएफ की सबसे बड़ी कमान दोस्तों कौन सी है? फटाफट आंसर बताइए। Western air command, very good. Option दोस्तों आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया गया था? चलिए बताइए।
When was Shimla made summer capital? 1864 में, ठीक है, 1864 is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का नारा क्या है? दोस्तों बताइए भारतीय रेल का नारा क्या है? चलिए काफ़ी सही आंसर आ गया है। भारतीय रेल का नारा दोस्तों लाइफलाइन ऑफ द नेशन है, यानी कि आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। स्पीड तो ठीक है ना, ज़्यादा तो नहीं है स्पीड। चलिए, भारत ने पहली बार ओलंपिक में भाग कब लिया था? दोस्तों भारत ने ओलंपिक में पहली बार भाग लिया था 1900 में। तो यहाँ पे आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? सी राइट आंसर बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कॉफी की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? Where does coffee originate from? Where does coffee originated from? देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों इथोपिया हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ब्राजील लगा रहे हैं, Brazil is not a right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रारूप समिति के आ, समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो मेरे प्यारे दोस्तों काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आपका आंसर भी आना स्टार्ट हो गया है। Jawaharlal Nehru is the right answer. तो जवाहरलाल नेहरू आपको आंसर टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखित संविधान की अवधारणा पहला जन्म खालिस्तान से हुआ था, यानी कि रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होता है। देखिए जैसे हमारा रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत सारी कंट्री का रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत क्या क्या मैक्सिमम का। अब ये सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी कि हर एक देश का रिटर्न या फिर अनरिटर्न भी होता है बहुत देश का, बट रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से स्टार्ट हुआ था? ये दोस्तों यूएसए से हुआ था, यानी कि यूएसए का सबसे पहला लिखित संविधान है। और अगर सबसे बड़े संविधान की बात की जाए तो दोस्तों किस देश का रहेगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए। और यहाँ पे बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों के संदर्भ में खालिस्तान का सबसे बड़ा अधिकर क्षेत्र है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, गुवाहाटी हाई कोर्ट, यानी कि ऑप्शन आपका वन राइट आंसर हो जाएगा। Well done. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, हॉकी विश्व कप खालिस्तान वर्ष के अंतराल के बाद आयोजित किया जाता है।
तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फोर, चार वर्षों के बाद। हॉकी का जो विश्व कप होता है दोस्तों वो आपका चार वर्षों के अंतराल में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पीली नदी है, येलो रिवर इज। तो गाइज येलो रिवर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? हाँ हाँ ये आपका हो जाएगा होंग हो, यानी कि option C is the right answer. देखिए रिवर चाइना में है दोस्तों, नाम से ही पता चल रहा है कहाँ पर है, चाइना में है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, सूर्य की सतह का तापमान क्या है? दोस्तों जल्दी बताइए सूर्य की सतह का तापमान कितना है? बिल्कुल, what is the surface temperature of sun? तो 5778 इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. Well done. Next question है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे बड़ा आदर्शीय लवण अर्धभूमि है? In India which of one of the following state has the largest inland saline wetland? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया, राजस्थान यहाँ पे आंसर आ रहा है, ठीक है, तो राजस्थान दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आता है, आलू की उत्पत्ति किस स्थान से हुई मानी जाती है दोस्तों? यानी कि आलू की उत्पत्ति कहाँ पर हुई थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल दक्षिण अमेरिका, यानी कि South America is the right answer. तो यह आपको याद रखना है, आलू की उत्पत्ति किस स्थान से हुई मानी जाती है? साउथ अमेरिका से। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य में डेथ वैली स्थित है? In which state of United State Death Valley is located? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कैलिफोर्निया। बहुत ही बढ़िया आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों, D right answer, very good. Next question है, शब्द सफेद कोयला कभी-कभी निम्नलिखित में से किसके लिए संदर्भित होता है?
तो गाइज इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह आपका हो जाएगा बिल्कुल हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी यानी कि पन बिजली। राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। Well done. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यह पुस्तक किसने लिखी है? The man who killed Gandhi, ये किसने लिखी है भाई? यह पुस्तक किसने लिखी है दोस्तों? The man who killed Gandhi. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नाथूराम गोडसे। ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी राइट आंसर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन चट्टान का एक प्रकार नहीं है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी वाला जो ऑप्शन है दोस्तों वो करेक्ट हो जाएगा, तो याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार कौन सा है? Which is the highest gateway in the world. दोस्तों क्वेश्चन है which is the highest gateway in the world. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा बिल्कुल बुलंद दरवाजा। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, Buland Darwaza is the right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरीना बीच किस राज्य में स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या रहेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा, तो गाइज यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये कहाँ पर है, ये तमिलनाडु में है। कहाँ पर दोस्तों? तमिलनाडु। तो यह आपको याद रखना है भाई। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2020 तक श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? As of February 2020 who is the president of Sri Lanka. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा गोताबाई राजपक्षे, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। फरवरी 2020 तक श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? गोताबाई राजपक्षे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री है? ये आप जल्दी से बता दीजिए, राइट आंसर क्या रहेगा।
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Chhattisgarh. Right answer is option C. जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री है? Chhattisgarh is the right answer. Next है, उस भौतिक विज्ञानी का नाम बताएं जिसे न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है। 1932 की इस खोज के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, जेम्स चैडविक, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, James Chadwick is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से किस खेल के लिए द्रोणावल्ली हरिका को प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? चेस इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Chess is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। Well done. नेक्स्ट है, लगातार चार टेस्ट सीरीज में दोहरा शतक लगाने वाले पहले और वर्तमान में एकमात्र बल्लेबाज कौन है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? Well done, Virat Kohli. Right answer दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, Virat Kohli is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। कोलाथुनाडु, वल्लुवनाड और थेकु कुकुर भारत के किस राज्य में प्राचीन काल के राज्य थे? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा केरल, यानी कि option B is the right answer, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, सर थॉमस रो इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम से आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल साम्राज्य के दरबार में आया था? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Jahangir. Well done, Jahangir is the right answer और इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा, उस मीडिया कंपनी का नाम बताएं जिसने 21वीं सदी के फॉक्स के शानदार स्टूडियो को खरीदा है।
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल उस मीडिया कंपनी का नाम बताइए जिसने 21वीं सदी के फॉक्स के शानदार स्टूडियो को खरीदा है। तो डिज्नी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या है? What is the more common name for solid carbon dioxide? Guys इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सूखी बर्फ, यानी कि dry ice. Very good. Next है, इनमें से कौन सी हड्डी मानव कान का हिस्सा नहीं है? तो इनमें से कौन सी हड्डी दोस्तों मानव कान का हिस्सा नहीं है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फीमर, यानी कि ऑप्शन सभी को पता है फीमर जांघ की हड्डी है, तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन बन गया। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी पुस्तक सलमान रुश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? तो जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? है ना, एरा ऑफ डार्कनेस दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, option B is the right answer, तो ये आपको याद रखना। विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा रोम। कहाँ पर है? रोम में, यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट है, जीएसटी परिषद द्वारा लॉटरी पुस्तकों के लिए निर्धारित की गई सामान्य जीएसटी दर क्या है? जल्दी से आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका क्या? 28%, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। Very good. नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत से किसने करतारपुर कॉरिडोर का उद्घाटन किया और सिखों के संस्थापक गुरु नानक देव के अंतिम विश्राम स्थल पर तीर्थयात्रियों के पहले सेट को झाड़ी दिखाकर रवाना किया, सॉरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो राइट आंसर बताइए क्या रहेगा दोस्तों? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। ठीक है भाई, चलिए वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आता है, लगभग 600 वर्षों के लिए त्याग दिए जाने वाले के बाद सांची की खोज की आ, किस वर्ष में हुई थी? तो राइट आंसर बताइए। लगभग 600 वर्षों के लिए त्याग दिए जाने वाले जाने के बाद सांची की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो 1818 इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. Very good. Next है, इनमें से कौन सा शब्द घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययनों को संदर्भित करता है?
गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा साइनोलॉजी, यानी कि option B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, अराकू घाटी एक पर्यटक स्थल दक्षिण भारत के किस शहर के पास स्थित है? वेरी गुड। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विपुल भारतीय चित्रकार कबूल फिदा हुसैन ने मुख्य रूप से अपने चित्रों में जीवंत और मुक्त आत्मा का चित्रण करने के लिए इनमें से किस जानवर का इस्तेमाल किया? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा हॉर्स, घोड़े। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, प्राचीन शहर हम्पी के खंडर विजयनगर की राजधानी वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित है। तो ये स्थित है दोस्तों कर्नाटका में, यानी कि आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। Well done. नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्वेश्चन है दोस्तों आपका, निम्नलिखित में से किसने फिल्म मिशन मंगल में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई, जो मंगल ग्रह पर भारत के पहले मिशन के पीछे महिलाओं की नाटकीय सच्ची कहानी बताती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आ, आ, हो जाएगा आपका विद्या बालन, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी संस्था भारत में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को ठीक करती है? रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को ठीक करती है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भारतीय reserve bank RBI. Very good. लाल कृमियों में खालिस्तान नामक एक संरचना होती है, उन्हें अपने भोजन को पीसने में मदद करती है। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गिजाई, यानी कि option B is the right answer, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उस लेख का नाम बताइए जिसने अपनी पुस्तक एन यहाँ पे है an era of darkness the British empire in India के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2019 जीता।
दोस्तों सही आंसर हो जाएगा Shashi Tharoor. Option A is the right answer. Very good. Next question है, वयोवृद्ध स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी सावित्रीबाई फुले भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से हैं? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कहाँ से है? महाराष्ट्र से, यानी कि option C is the right answer. Next question है, अरब दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले शासक के आ, सुल्तान खालिस्तान सुल्तान के कबूस बिन सैयद और हाल ही में चुपचाप कूटनीति के लिए एक प्रतिष्ठा के साथ निधन हो गया, ये आपको बताना है। तो गाइज इस क्वेश्चन का ओमान बिल्कुल सही है, option D is the right answer. Karnataka के लिए जिले में ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कोंडागू, यानी कि option D is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। Well done. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस त्योहार का अर्थ है देवताओं की मैरी बनाना? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों लाई हरोबा, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा Lai Haraoba. Very good, well done. अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे अब मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया की नींव किस वर्ष रखी गई थी, यह आपको बताना है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 1911 में। तो right answer is option B, ये आपको याद रखना है। Very good. नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 2019 की ब्रांड वित्तीय राष्ट्रीय रैंकिंग में भारत का की स्थिति क्या थी, ये भी आपको बताना है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सेवंथ, ठीक है, यानी कि आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सिरका का प्रमुख घटक है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एसेटिक एसिड, यानी कि option D is the right answer. Very good. Next है, निम्नलिखित में से कौन एक कशेरुक नहीं है?
तो which of the following is not a vertebrate, तो इसका सही आंसर हो जाएगा घोंगा, option D is the right answer. Next है, नंदा वंश का अंतिम शासक निम्नलिखित में से कौन था? तो नंदा वंश का दोस्तों शासक निम्नलिखित में से कौन था? धनानंद, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है भाई। नेक्स्ट है, माधवपुर मेला निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या बन जाएगा? देखिए यार, एक बार तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ बहुत देर से आप शेयर नहीं कर रहे हैं, तो फटाफट एक बार शेयर करिए, मज़ा तभी आएगा जब आप शेयर करेंगे। देखिए गुजरात इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, Gujarat is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। शेयर कर दीजिए भाई। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।